रैना साहब, मेरी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक मकसद था, बड़ा अमीर दौलतमंद इंसान बनना। और मैं कितना भी कमा लेता, सिर्फ़ एक मिडिल क्लास ज़िंदगी जी रहा होता, जो लाखों करोड़ों लोग करते हैं। इसलिए मैंने बहुत सोच समझ कर अपना निशाना बनाया मिस्टर विजय कपूर को। उनका विश्वास जीता और उनके ऑफ़िस में दाखिल हुआ। और वहाँ मुझे पता चला कि उनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है उनकी बेटी प्रीति। और प्रीति के सामने मैंने अपने आप को ऐसे पेश किया कि उसे मुझसे प्यार हो गया। अब मेरा रास्ता मिस्टर विजय कपूर के ऑफ़िस से उनकी घर की तरफ़ मुड़ा। मिस्टर विजय कपूर मुझे घर, गाड़ी, पोजीशन ये सब देना चाहते थे, लेकिन मैं उनकी ये भीख नहीं लेना चाहता था। मेरे इस त्याग को मेरा बलिदान समझकर मिस्टर विजय कपूर ने मुझे अपने घर में अपने बेटे की तरह पनाह दी। और ये थी मेरी पहली जीत। मेरे मकसद के बीच सबसे बड़ी दीवार था मिस्टर विजय कपूर का बेटा अजय। लेकिन पहले ही दिन बाप बेटे की बातचीत के तरीके से मैं समझ गया कि दोनों का ज़िंदगी में चलने का तरीका बिल्कुल अलग है। इसके बाद मैंने अपना दूसरा खेल खेलना शुरू किया। जब मिस्टर विजय कपूर ने अपने बेटे को फैक्ट्री में एक्सपीरियंस के लिए भेजा तो मैंने उसे हरि सिंह के साथ भिड़ा दिया। और हरि सिंह एक्सपर्ट पंगेबाजी में, उसने फैक्ट्री में स्ट्राइक कर दी। ये थी मेरी दूसरी जीत।